हेलो दोस्तों, स्वागत है Comics Times में और आज हम शुरू कर रहे हैं कॉमिक्स kaalee aankh। ये भी पुरानी और अच्छी कहानी है दोस्तों। इसका पहला पेज आप देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं इसको। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। शंखावटी राज्य के राजा शल्यभुज प्रतापी पराक्रमी व परोपकारी। रानी का नाम था कंचन, अत्यंत रूपवती, गुणी व मधुरभाषी। रानी इस समय गर्भवती थी, मन में थी हजारों आशंकाएं। उफ, ना जाने इस बार क्या होगा। ज्यों ज्यों रानी का प्रसव काल निकट आ रहा था, राजा शल्यभुज की परेशानी पर बल पड़ते जा रहे थे। नहीं नहीं, इस बार ऐसा नहीं होगा, मैं हरगिज नहीं होने दूंगा। प्रसव काल आ पहुंचा। आ रानी प्रसव वेदना से तड़प उठी। राजा शल्यभुज सहित प्रत्येक उपस्थित व्यक्तियों के हृदय कांप उठे। सेनापति, जल्दी करो, महल के चप्पे चप्पे पर सैनिक तैनात कर दो। हमारी आज्ञा के बिना एक परिंदा भी पर नहीं मारना चाहिए। जाओ। कजरी, तुम यह ताबीज लो, बच्चा पैदा होते ही उसकी दाईं बाजू पर तुरंत बांध देना। जय जी महाराज। आओ हे ईश्वर, हम पर कृपा करना। महल के चप्पे चप्पे पर कड़ी सुरक्षा व्यवस्था थी। उधर शंखावटी नगर मानो महल के बाहर उमड़ पड़ा रहा था। पूरा शंखावटी नगर मानो महल के बाहर उमड़ पड़ा था। अल्लाह रानी व बच्चे की सलामती की दुआ कबूल करो। हे प्रभु रक्षा करना, ना जाने आज क्या हो हो कहीं। उधर उस कक्ष में रानी कंचन पूरी तरह बेचैन थी, बेचैनी की अवस्था में चीख रही थी। घबराओ नहीं बेटी, कुछ देर में सब ठीक हो जाएगा। रानी जी के बच्चा पैदा होते ही यह ताबीज मुझे बच्चे की बांह पर बांधनी है। बाहर खड़े शल्यभुज का हृदय जोरों से धड़क रहा था। उफ, ना जाने यह इंतजार के फल कब समाप्त होंगे। जाओ सेनापति सुरक्षा की, आओ सेनापति सुरक्षा की क्या व्यवस्था है? इस ओर से निश्चिंत रहे महाराज, पूरे महल में सैनिकों ने घेरा हुआ है। उसी पल चीख उठी, चीखी गूंजी उठी। आओ आओ, अंदर द्वार एक झटके से साथ खुला। कजरी, क्या हुआ कजरी, क्या हुआ? वे वे महाराज, रा, राजकुमार राजकुमार को क्या हुआ? उफ महाराज कहीं। दोनों आनन फानन में ही कक्ष की ओर भागे। भीतर पहुंचते ही दोनों जड़ हो गए। धाई माँ, धाई माँ बेहोश है। मेरा बच्चा। शल्यभुज की निगाहें फर्श पर पड़े ताबीज पर पड़ी। ओह, राजगुरु का दिया ताबीज फर्श पर गिरा पड़ा है। और ताबीज लेकर शिशु के निकट पहुंचते ही उनकी आंख भय से फैल गई। नहीं, ही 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 ही, उफ महाराज, उफ, जल्दी कीजिए, ताबीज बांध दीजिए। ओह, अचानक शिशु की भुजाएं आगे बढ़ी। ही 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 ही, तड़ाक, आओ।
द्वार पर खड़े दोनों सैनिक खतरा भांप चुके थे। खतरे का संकेत गूंज उठा। इसी पल शिशु का आकार कई गुना बढ़ गया। इसमें तो शैतान का शैतान आ घुसा है महाराज। नहीं, हमारे बेटे को बचाओ सेनापति, इसे इस शैतान से मुक्त कराओ। ही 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 ही। सैनिक शोर मचाते हुए भीतर आ आ घुसे। मारो मारो, नहीं, यह नहीं हो सकता। रानी व दाई माँ को यहाँ से ले जाओ, जल्दी करो। तूफ़ान कक्ष में तूफ़ान सा आ गया। आह, बचाओ, ही ही ही, हाय मरा, तड़ाक, नहीं, तड़ाक, आ। अगले ही पल हवा हवा सी सरसराई और साए साए नवजात राजकुमार के गायब हो जाने का समाचार फैल गया। ओह नहीं महाराज व रानी अब और दुख बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। हे प्रभु, यह कैसा अनर्थ है। उधर महाराज का हृदय फटा जा रहा था। कुछ नहीं कर सकते, कुछ नहीं कर सके हम। हमारा पांचवा बेटा भी किसी शैतान की हवस का शिकार हो गया। धीरज रखें महाराज। नगर से दूर बियाना, बियाबान में शिष्य मतंग केकड़ा राज के पाँचवें बच्चे को भी ले जाने में सफल रहा है। देवता की आँख में वह दृश्य मैं भी देख रहा हूँ ऋषिवर। अगर केक केकड़ू अगर केकड़ू के अधि अधीनिष्ट नक्षत्रों में जन्मे राज राजा शल्यभुज के चारों पुत्रों की की तरह इस पाँचवें को भी देवता की बलि चढ़ा दी दिया तो नहीं ऋषिवर, ऐसा नहीं होगा। पांचवा बलि चढ़ पांचवा बलि चढ़ेगी अवश्य, किंतु देवता को वह बलि केकड़ा नहीं हम देंगे। तुम भी वही सोच रहे हो मतंग, जो तुम्हारा गुरु सराह सराहक यानी मैं सोच रहा हूँ। संहारक यानी मैं सोच रहा हूँ। जब तब तो शीघ्र ही कुछ करना होगा ऋषिवर। केकड़ा को समाप्त करना अवश्य है। उसके लिए हमें तुरंत राजा शल्यभुज से मिलना होगा। उधर महारानी कंचन का रो रो कर बुरा हाल था। नहीं नहीं, मुझे मेरा बच्चा ला दो, मुझे मेरा लाल चाहिए। हम विवश हैं रानी, विवश हैं हम। हम तो अभी यह यह रहस्य भी नहीं समझ सके हैं कि हमारे पुत्र क्यों गायब किए जा रहे हैं। राजगुरु यह पता लगाने के लिए यज्ञ कर रहे हैं, किंतु हमें और धैर्य से काम लेना होगा रानी। ओह, अब और नहीं सह सकता महाराज। तभी महाराज एक संन्यासी बाबा जो अपना नाम संहारक बताता है, अपने शिष्य मतंग के साथ पधारे हैं और आपसे तुरंत भेंट करना चाहते हैं। ओह, द्वारपाल उन्हें तुरंत अतिथि कक्ष में बिठाओ, हम अभी हाजिर होते हैं, जो आज्ञा महाराज। और फिर महाराज के ऋषि संहारक का प्रणाम, शिष्य मतंग का प्रणाम भी स्वीकार करें महाराज। आप जैसे महान व्यक्तियों के दर्शन पाकर मैं धन्य हो गया, कृपया मेरा प्रणाम स्वीकार करें। पुत्र बिछेड़ के कारण, पुत्र बिछड़े के कारण दुखी हो राजन हैं, किंतु अगर तुम चाहो तो तुम्हारा पांचवा पुत्र तुम्हें वापस मिल सकता है। क्या, क्या किंतु कैसे? क्या आप जानते हैं वे इस समय कहाँ है? अवश्य इस समय वे केकड़ा के पास में है और केकड़ा के विषय में बताने से पूर्व आपको मुझे एक वचन देना होगा। कैसा वचन? यदि यही कि पांचवें पुत्र की प्राप्ति होते ही आपको मुझे मुंह मांगे वस्तु देनी होगी। अपना पुत्र पुत्र प्राप्त करने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ, मैं आपको वचन देता हूँ ऋषिवर। किंतु महाराज बिना सोचे समझे। राजन, अब अगर आप वचन से फिरे तो आपका सिर दो टुकड़ों में बट जाएगा। मेरा वचन आज तक मिथ्या नहीं हुआ ऋषिवर। तो फिर सुनो। मुद्रंक राक्षस जाति का राक्षस केकड़ा शैतान का पुजारी है, भयानक जादूगर है। इस समय वे शक्ति शक्तिमान काली आंख पाने के लिए प्रयत्नशील है। आपके चारों पुत्रों को जन्म लेते ही गायब कर वह देवता पर बलि बलि चढ़ा चुका है। पांचवें पुत्र की बलि की तैयारी वह पूर्ण पूर्ण कर चुका है। और ऋषिवर, मुझे केकड़ा का पता बताइए, मैं उस शैतान के टुकड़े टुकड़े कर डालूंगा। तब फिर देर कैसी, हमें तुरंत प्रस्थान करना होगा। केकड़ा मेरी मौत, केकड़ा तेरी मौत अब दूर नहीं। मैं सेना को भी साथ नहीं सेनापति, कोई राज्य की विशाल सेना भी केकड़ा का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। केवल राजा शल्यभुज ही उसके लिए काफी है। ठहरिए महाराज, मैं भी आपके साथ चलूंगी। एक खंजर मैं भी उस हत्यारे के सीने में उतारूंगी। कंचन, तुम सिंह सिंह गिद्धराज की मुद्रिका। यह अंगूठी आपके पास कहाँ से आई महारानी जी? अंगूठी? यह अंगूठी तो कंचन को मैंने दी है और कई पीढ़ियों से यह इस खानदान की बहुओं की उंगलियों में रही है। यह अंगूठी तो सिंह गिद्धराज की है। हाँ, सिंह गिद्धराज हमारे कुलगुरु हैं, किंतु आप इसके विषय में क्या जानते हैं? ओह, तभी केकड़ा की मृत्यु के रूप में नाग देवता की आंख में आपकी ही सूरत उभरी थी। अब निश्चिंत ही केकड़ा के की मृत्यु आपके हाथ लिखी है।
महारानी कंचन, यह अंगूठी आप महाराज की कनिष्ठ कनिष्ठ में पहना दें, किंतु देर करना उचित नहीं रानी कंचन, कहीं ऐसा ना हो कि आपका पुत्र पांचवा पुत्र भी नहीं रानी, जल्दी करो। कंचन ने अंगूठी राजा की कनिष्ठ में पहना दी। मैं भी आपके साथ चलूँगी, अगर आपके डंकार इनकार किया तो मैं इसी खंजर से अपनी जीवन लीला नहीं, ठीक है, तुम भी हमारे साथ चल सकती हो रानी। उधर सुदूर जंगल में मुद्रांक मुद्रांक जाति की राक्षसनी कार्तिक अपने पुत्र के साथ। माँ, क्या हुआ? तुम क्रोधित दिखाई पड़ रही हो। वह दिन आ गया है पुत्र ता, ताड़िक जिसे जिसका हमें बड़ी बेसब्री से इंतज़ार था। सन संहारक ऋषि संहारक ऋषि तुम्हारे पिता केकड़ा की मृत्यु राजा शल्य भुज के साथ तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। हा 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 हा। केकड़ा दरिंदे अब तू नहीं बचेगा। हा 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 हा। माँ किंतु संहारक ऋषि केकड़ा की मृत्यु क्यों चाहता है? हत्यारी काली आँख को पाने के लिए। लेकिन इसके लिए तो फिर संहारक ऋषि को घनिष्ठ धनिष्ठ नक्षत्र में जन्मे पिता के पाँच पुत्र की बलि नहीं संहारक राजा शल्य के केवल पाँच पुत्र ही बलि चढ़ाना चाहता है। उसके चार पुत्रों की बलि केकड़ा देवता को पहले ही दे ज, दे जा चुकी है। तो क्या ऐसा होगा? तो तो क्या ऐसा ही होगा? क्या संहारक राजा शल्यभुज की आँखों के सामने उसके बेटे की बलि चढ़ा देगा? और यह सोचते सोचते ताड़िक की आँखों में खून उतर गया। अगले ही क्षण वह ज़ोर से चीख उठी, नहीं नहीं, माँ, सबसे बड़ा प्रश्न तो यह है कि अगर काली आँख संहारक के हाथ लग गई तो वह तीनों लोक में प्रलय मचा देगा। उसे रोकना होगा, माँ, काली आँख उसे प्राप्त नहीं करने देनी देनी है हमें। हा हा अरे पगला, तू क्या सोच रहा है? मैं संहारक को ऐसा करने दूँगी? हरगिज नहीं हरगिज नहीं। अगर कोई पवित्र निष्पाप स्त्री अपने रक्त की भेंट देवता देवता पर चढ़ाकर कुछ मांग ले तो देवता उसकी इच्छा अवश्य पूरी करेंगे। केकड़ा की मृत्यु के पश्चात मैं संहारक को राजा के पाँचवें पुत्र की बलि नहीं देने दूँगी, बल्कि हा हा हा, तभी केत केतकी भयानक ढंग से ठहासा कर उठी। उधर केकड़ा उधर केकड़ा पाँचवें राजकुमार की बलि की तैयारी कर चुका था। करालू देवता की जय। हे करालू देवता, मेरी यह अंतिम भेंट स्वीकार कर मुझे काली आँख की प्राप्ति का वरदान दें। तभी काली आँख का वरदान नहीं दरिंदे, बल्कि मृत्यु का साप मिलेगा तुझे। केकड़ा, आज तेरी मृत्यु का दिन है, अपने शैतान को याद कर ले कुत्ते।
जल्दी करो राजन, सिंह गिद्धराज को प्रकट करो, अंगूठी का नग घिसो। ओह, हा हा हा, इस शिशु के साथ तुम सबकी मृत्यु भी तुम्हें यहाँ यहाँ खींच लाई है। वाऊ, मेरा बेटा। शल्यभुज ने फुर्ती के साथ अंगूठी का नग घिस डाला। हे सिंह गिद्धराज, हे कुलगुरु, हमारी इस शैतान से रक्षा करो। अगले ही पल मानो बिजली सी चमकी। गर, ओह सिंह गिद्धराज। केकड़ा का खड़क वाला हाथ उठा, ऊँचा उठा, लेकिन नन्हे राजकुमार तक पहुँच, पहुँचने से पूर्व ही धप, वाऊ, ओह केकड़ा का चट्टान से टकरा कर आ नीचे गिरा, तड़ाक। नीचे गिरते ही केकड़ा ने स्वयं को एक रक्षा कवच में ढक लिया। मुझे किसी भी तरह सिंह गिद्धराज से बचना होगा। उफ, सारा खेल खराब हो गया, किसी को जीवित नहीं छोड़ूँगा मैं। मेरा लाल, मेरा बेटा। केकड़ा ने मन ही मन कोई मंत्र पढ़ा। परिणाम स्वरूप बहुत से छोटे छोटे त्रिशूल हवा में प्रकट हुए। सर सर सर, त्रिशूल हवा में सरसराता हुआ सबकी ओर लपका। घबराओ नहीं, सिंह गिद्धराज के होते त्रिशूल हमारा बाल भी बांका नहीं कर सकता। सिंह गिद्धराज के जिस्म से एक पंखों का जाल निकलकर त्रिशूल के तरफ़ लपका और फच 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 जल आकाश में वि, विलीन हो गया। जल आकाश विलीन में विलीन हो गया। हे करालू देवता, मैंने तेरी बहुत सेवा की है, मेरी मदद कर करालू देवता। नहीं, आ नहीं, छोड़ दो मुझे, मैं राजकुमार की बलि का विचार त्याग दूँगा। सिंह गिद्धराज सिंह गिद्धराज का पंजा के केकड़ा के छाती फाड़कर घुस गया। सिंह गिद्धराज का पंजा एक झटके के साथ बाहर निकला। आ नहीं, इसे मत तोड़ना। तब उसमें से एक नन्ही सी कांच की गेंद थामी थमी थी। सिंह गिद्धराज ने शीशे की इस नन्ही से गेंद को दीवार पर खींच मारा। छनाक। इसी के साथ केकड़ा के पूरे शरीर को आग की लपटों ने घेर लिया। एक भीषण कर्ण भेद हुआ और कर्ण भेद हुआ। फिर जब सब लोग संभल कर खड़े हुए हुए केकड़ा कहाँ गया? वो मारा जा चुका है और सिंह गिद्धराज वे अपना कार्य समाप्त कर जा चुके हैं। मैंने अपना कहा पूरा कर दिया है। आपका पांचवा पुत्र आपको प्राप्त हो चुका है। ओह, आप धन्य है ऋषिवर, अगर आप समय पर पहुंचकर के केकड़ा के विषय में ना बताते तो उसका वध असंभव था। आपको अपना वचन भूला तो ना होगा राजन। यह आप क्या कह रहे हैं ऋषिवर? आप आदेश दीजिए, मैं अपने प्राण भी देने को तैयार हूँ। मुझे आपके प्राण नहीं बल्कि आपके कलेजे का टुकड़ा चाहिए। मैं समझा नहीं ऋषिवर। ऋषिवर को नन्हा राजकुमार चाहिए महाराज। राजकुमार? नहीं, यह यह आप क्या मांग रहे हैं ऋषिवर? मत भूलो राजन, तुम मुझे वचन दे चुके हो और अगर अब तुम वचन से फिरे तो अगले क्षण तुम्हारे सिर के दो टुकड़ों में बट जाएँगे। किंतु आप राजकुमार का क्या करेंगे? ऋषि ऋषिवर करालू देवता पर उसे बलि चढ़ाएँगे। रानी कंचन फिरक फिरक फिरकी हुई शेरनी की तरह गरज उठी। नीच जल्लाद, तू महात्मा नहीं हो सकता। सेनापति, इन दोनों दुष्टों की गर्दन उड़ा दीजिए। अवश्य उड़ा दो सेनापति, किंतु इस सूरत में महाराज की मृत्यु के जिम्मेदार भी तुम ही होगे। नीच कमीने राक्षस! संहारक का मतंग उन सब की बेबसी पर ठहाका लगाकर हंस पड़ा। हा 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 हा, राजन केकड़ा की मृत्यु केवल तुम्हारे हाथों लिखी थी, इसलिए मैं तुम्हें लेकर यहाँ आया था, और अगर तुमने राजकुमार को देने से इनकार किया तो अपनी मृत्यु के तुम स्वयं जिम्मेदार होगे। हा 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 हा। नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दूँगी। अपने सुहाग पर एक हज़ार संतान कुर्बान कर सकती हूँ मैं। यह लीजिए महाराज, अपना वचन मिथ्या मत होने दीजिए। रानी है। यह मत समझना कपटी साधु की मैं अपनी मृत्यु के भय से राजकुमार को तेरे हवाले कर रहा हूँ। यह एक राजा का वचन पालन कर्तव्य है जि, जिससे वह अपने प्राण देकर भी पूरा करता है। ले संभाल। हे भगवान, आज मुझे यकीन हो गया कि तू वास्तव में पत्थर है। महाराज ने अपना वचन पूरा कर दिया है। अब मैं इस दुष्ट को जीवित नहीं छोड़ूँगा। इससे पहले कि सेनापति तलवार निकालकर गरज उठा, राक्षस, अब तुझे मेरी तलवार से कोई नहीं बचा सकता। फिर इससे पूर्व की सेनापति उन पर टूट पड़ता, उफ, यह क्या? उसकी तलवार उसके शरीर से लिपटती चली गई। आ, एक ही क्षण में सेनापति का शरीर कई टुकड़ों में विभाजित हो गया। उफ, नहीं, सेनापति! रिसीवर, जल्दी कीजिए, राजकुमार के रक्त की भेंट करालू देवता पर चढ़ाइए ताकि काली आँख हमें मिल सके। काली आँख, करालू देवता? हे करालू देवता, माँ की प्रार्थना स्वीकार करना देवता, यह बलि स्वीकार मत करना, मेरे पुत्र की रक्षा करना करालू देवता। नीच पाखंडी साधु, तू भले ही मेरे पुत्र की हत्या कर डाल, किंतु जीवित मैं तुम दोनों को भी नहीं छोड़ूँगा। सिंह गिद्धराज तुम दोनों को फाड़ कर सुखा देगा। सिंह गिद्धराज को बुलाने के लिए अंगूठी घिसनी होगी राजन, जो कि मेरे पास है। क्या धोखेबाज? हा हा, और काली आँख प्राप्त करने के बाद मैं करने के बाद तो सिंह सिंहराज सिंह गिद्धराज भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। वो हे करालू देवता, मुझे भी पत्थर की मूर्ति ही समझूं। एक माँ की पुकार तो धरती का सीना भी फाड़ सकती है, फिर क्या क्यों नहीं टूट रहा तेरा कहर इन शैतानों पर। वही यही वह पल था जबकि गुफा में दो अति सूक्ष्म आकृतियों ने प्रवेश किया। एक आकृति खड़क पर झपट झपटी, दूसरी राजकुमार पर। केतकी ताड़की ताड़िक केतकी ताड़िक। एकाएक दोनों अपने वास्तविक रूप में लौट आए। महाराज कुमार को संभालिए।
केतकी संहारक की कलाई चबा गई। कमीने, ओह दुष्ट ताड़की ने मतंग के हवा में खींच लिया। ऋषिवर, एक पापी के रूप में जब मैं अपने पिता की मृत्यु की कल्पना कर सकती हूँ तो फिर तु, तुझे मेरे साथ कौन बचाएगा? मेरे हाथों से कौन बचाएगा शैतान? ताड़िका ने मतंग को चकरघिन्नी बना डाला। ओह ऋषिवर! और तड़ाक, ओह, यह सब हुआ इतना शीघ्र हुआ कि कोई सोच समझ तक ना सका कि क्या हुआ। और जब समझ, समझा तो संहारक क्रोध से काँप उठा। दुष्ट, अब मैं तुम दोनों माँ बेटे को जीवित नहीं छोड़ूँगा। यह देखते ही केतकी चिल्लाई, महाराज, महारानी, वह बच्चे को लेकर भाग जाइए। पुत्र ताड़िक काली आँख की तबाही अवश्य है, अन्यथा फिर कोई केकड़ा, फिर कोई संहारक पैदा होगा। मैं जा रही हूँ करालू देवता पर अपने रक्त की भेंट चढ़ाऊँगी। मैं तुम्हें यह गुफा छोड़, तुम यह गुफा छोड़ दो। नहीं माँ, नहीं, ऐसा मत करो, मुझे इस दुनिया में अकेला छोड़कर मत जाओ। जाओ ताड़िक पुत्र, जाओ। इस शैतान संहारक का अब दुनिया की कोई ताकत देवता के कोप से नहीं बचा सकता। हा हा हा। नहीं केतकी, नहीं, रुक जाओ। यह मेरी करालू से प्रार्थना है। खचाक माँ। केतकी कटे वृक्ष वृक्ष सी देवता के कदम पर गिर गई और मानो तूफ़ान सा आ गया। और तेज भागो रानी कंचन, धम धम। नहीं बचाओ कड़ाक आ। ताड़िक राजा शल्यभुज वह कंचन के सुरक्षित बाहर निकलते ही एक भीषण विस्फोट के साथ पूरी गुफा धड़ धड़धड़ाकर मलबे का ढेर बन गई। तुम्हारी कुर्बानी व्यर्थ नहीं गई माँ, तुम महान हो। ओह। और तब, हे युवक, तुम कौन हो? नन्हे राजकुमार के प्राण बचाकर तुमने और तुम्हारी माँ ने हम पर जो एहसान किया है उसका बदला हम अपने प्राण देकर भी नहीं चुका सकते। ऐसा ऐसा ना कहें महाराज। मैंने और मेरी माँ केतकी ने धरती से पापियों को नाश का व्रत लिया था। माँ अपने कर्तव्य को पूरा करते हुए बलिदान दे गई। मैं बिल्कुल अकेला रह गया हूँ। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा महाराज कि आपके चार बच्चे का हत्या केकड़ा मेरा बाप था, हत्यारा मेरा बाप था, जो काली आँख पाने के लिए अपने प्रथम पुत्र को बलि बलि देने से भी नहीं चुका। इधर ला केतकी, काली आँख पाने के लिए सर्वप्रथम मुझे अपनी ही संतान की बलि देनी होगी। नहीं। माँ को देखते ही देखते उस दरिंदे ने मेरे मासूम और नन्हे भाई को करालू देवता पर बलि चढ़ा दिया। नहीं दुष्ट शैतान, हा हा हा। उस समय माँ, उस समय में माँ के पेट में था। हत्यारे दरिंदे, तूने मेरे लाल के रक्त से ही हाथ रंग लिया। अरे पापी, धिक्कार है तुझ पर।
थू है तुझ पर, जा रही हूँ मैं। मुझ तुझ जैसे शैतान के साथ रहने से अच्छा हो हो कि मैं मृत्यु को गले लगा लूँ। मुझे जन्म दिए दिए मैं बड़ा होने लगा। ताड़िक पुत्र, ना जाने वह दिन कब आएगा जब केकड़ा की लाश मेरे सामने पड़ी होगी। माँ, उस शैतान को मैं स्वयं मारूँगा। लेकिन माँ केकड़ माँ केकड़ा की शक्तियों से घबराती थी। वह पूरा शैतान था महाराज, और शायद माँ उसी दिन के दिन के इंतज़ार में आज तक जीवित थी। आज केकड़ा की मृत्यु के पश्चात उसने स्वयं को कुर्बान कर दिया। तुम्हारी माँ महान थी बेटे। ताड़िक पुत्र, तुम्हारी माँ की कमी तो मैं पूरी ना कर सकूँ सकूँगी, किंतु अगर तुम मुझे माँ कहकर पुकारो तो मुझे आत्मिक सुख मिल जाएगा। माँ। और इस प्रकार शैतानों के साथ साथ काली आँख का अस्तित्व भी समाप्त हो गया और राजा शल्यभुज अपने उत्तराधिकारी के साथ वापस नगर की ओर चल पड़ा। आज मुझे एक नहीं दो दो पुत्र की प्राप्ति हो गई। समाप्त। चलिए दोस्तों, ये कहानी यहाँ समाप्त होती है। मिलते हैं फिर किसी अच्छी सी कहानी में। तब तक के लिए अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं किसी अच्छी सी कहानी में फिर से। तब तक के लिए धन्यवाद, विदा। मिलते हैं।